बट शीतल जी, क्या क्या mallikarjunkharge के नाम को प्रधानमंत्री के उम्मीदवार के तौर पर पेश करना उचित होगा? क्योंकि खड़गे साहब अभी तक मुख्यमंत्री भी कभी नहीं बने, दावेदार कई बार रहे और पिछला लोकसभा का चुनाव वो खुद भी हार गए थे कर्नाटक से और इसकी टीस उनके मन में रही। हालांकि वो लीडर ऑफ अपोजिशन राज्यसभा में भी रहे और, और लोकसभा में भी रहे।
देखिए, पहले तो जो तथ्य हैं उनको अ, ज्यों का त्यों लिया जाए। अ, ये एजेंडे में नहीं था ये प्रस्ताव।
जी।
ये जब उसके बाद लोग निकल रहे थे, जैसी मेरी सूचना है, अ, उसमें अ, प्रोग्राम खत्म हो जाने के बाद प्रॉपर उसमें कोई इस मुद्दे पे कोई बात नहीं हुई थी। निकलते समय एक ग्रुप ऑफ अ, जो भी लोग वहां नेतागण अ, इकट्ठा थे, उसमें 8-10 पार्टियों के लोग थे।
जी।
उनके बीच ममता बनर्जी ने ये छेड़ा और ममता बनर्जी के साथ अ, अ, केजरीवाल भी वहां खड़े हुए थे शायद और कुछ और लोग भी थे। तो उन्होंने इसको इको किया और कहा कि ये बहुत अच्छा प्रस्ताव है।
हम्म।
और वहां खड़गे साहब थे।
हम्म।
खड़गे साहब ने उसको इसलिए मना किया कि खड़गे साहब की पार्टी जैसी है, हम उस अ, देश की पार्टियों के बारे में जानते हैं वैसे ज्यादातर, लेकिन उनकी पार्टी में फिर भी इस पर बात होगी।
हम्म।
ये आ, खड़गे साहब अकेले इसको तय भी नहीं कर सकते। उनकी पार्टी में और दूसरे लोग हैं जो सब मिलजुल के उसको तय करेंगे और तब जाके इस चीज पे कोई वो होगा।
जी।
तो उन्होंने अपनी उम्र और अनुभव का इस्तेमाल करते हुए उसको विनम्रता से अ, अगले अ, उसमें कर दिया। उस समय जब ये बात हो रही थी तब वहां लेफ्ट पार्टी वाले नहीं थे। एक तो वैसे ही ममता बनर्जी और लेफ्ट वाले थोड़ा सा एक दूसरे से रहते हैं एक साथ में भी, हाँ, अलग-अलग कोशिश करते हैं कि अ, आपस में उनकी बातचीत भी नहीं होती है, मुझे पता है।
खिंचे खिंचे रहते हैं। हम्म।
तो अ, बाहर निकल के अ, सीताराम येचुरी ने तो ये कहा कि ये तो मेरी जानकारी में तो ऐसी कोई बात हुई नहीं और ये मतलब एजेंडे में था भी नहीं और ऐसा डिस्कस भी नहीं हुआ।
हम्म।
दीपांकर भट्टाचार्य ने कहा कि अ, बात तो ऐसी नहीं हुई, लेकिन ऐसी बात हो तो कोई बुरा नहीं है, तो बहुत अच्छा होगा, एक दलित प्रधानमंत्री पेश किया जाएगा।
जी।
तो इन प्रिंसिपल मतलब लेफ्ट भी इसका विरोध कर सकने की हालत में नहीं है और कोई भी नहीं करेगा।
हम्म।
तो अ, अगर खड़गे जी का नाम आता है तो ये तो मान लीजिए कि सहमति को लेके इशू नहीं है, लेकिन पहले वो कांग्रेस में तय होगा और कांग्रेस में ये भी तय होना होगा ना कि इस वजह से कहीं अ, कुछ लोगों में अ, ऐसा ना हो कि किसी किस्म का जरा बहुत फ्रिक्शन पैदा हो इस, इस स्टेज में, तो वो ठीक नहीं होगा।
हम्म, हम्म। जी।
इसलिए वो अभी इस बात पे ज-, अ, जोर नहीं देंगे। वो टेक्निकली जानते हैं कि जो भी ये इसमें लोग हैं उनमें सबसे ज्यादा सीटें कांग्रेस की आने वाली हैं और बाकी जो भी करीबी भी होंगे उनमें से करीबी भी काफी दूर होंगे।
हम्म। जी।
इसलिए वो मुद्दा लास्ट में भी हल हो जाएगा, बहुत विवाद उस पर नहीं होगा।
ठीक है।
वो टेक्निकली इस चीज को समझ रहे हैं कांग्रेस के लोग। तो अब दूसरी बात है कि ममता बनर्जी ने इस बात को अगर उठाया तो क्यों उठाया? ममता बनर्जी ने कल पत्रकारों से बात करते समय ये मुद्दा उठने पर इसको टाल दिया था, लेकिन आज उन्होंने छेड़ा।
हम्म। जी।
क्यों? बंगाल में बीजेपी ने दलित आबादी के बीच सेंध लगाई हुई है।
हम्म।
बीजेपी वहां दलितों के जो सेक्शंस हैं उसी में उसने अपना आधार बनाया हुआ है और ममता बनर्जी उनको वापस लाने की बहुत कोशिश कर रही हैं।
हम्म। जी।
प्रधानमंत्री उनको अपने से जोड़े रखने के लिए बंगाल ज-, वो बांग्लादेश जब गए थे तो दलित हिंदुओं के एक मंदिर में भी गए थे।
हम्म।
वो सब बीजेपी उस पर बहुत ऑर्गेनाइज ढंग से काम कर रही है। तो ममता बनर्जी भी चाहती हैं कि वो दलित प्रधानमंत्री को प्रस्ताव करने का नाम उनके, अ, श-, सिरे जब, अ, जुड़ेगा तो उससे उनको अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में बंगाल में बेनिफिट होगा, उनका ये है।
जी।
अच्छा, कांग्रेस जो है, कांग्रेस का जो थिंक टैंक है, जो मैं समझ रहा हूँ, कांग्रेस की समस्या ये है कि दलितों में और आदिवासियों में तो अभी भी उसको बीजेपी से ज्यादा समर्थन प्राप्त है, लेकिन उसकी समस्या ओबीसी में है।
हम्म। हम्म। ठीक है।
ओबीसी में इस समय बीजेपी को ज्यादा बड़ा समर्थन प्राप्त है। तो कांग्रेस को ऑल इंडिया कैलकुलेशन जब देखती है तो उसके लिए जरूरी है कि वो ओबीसी के स-, अ, मतदाताओं में इंडिया गठबंधन के लिए और ओवरऑल एक समर्थन, अ, ज्यादा बढ़ाए।
जी।
नेशनल चैलेंज अगर देखा जाए तो ये ज्यादा सही रणनीति होगी, लेकिन इन दोनों को एक्चुअली साधना होगा अब जब ये प्रस्ताव आ गया है। और उस मामले में नीतीश कुमार का उपयोग बहुत महत्वपूर्ण है।
ठीक है।
नीतीश कुमार की अनदेखी करना या किसी जैसा आज तक वगैरह स्टोरी से डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं, वो नुकसानदेह होगा।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।